हर घर खुश होता है जब परिवार में बरकत होती है। बरकत होती है तरक्की से, तरक्की होती है विकास से और विकास होता है शिक्षा से।
और इसी मुफ्त शिक्षा का संवैधानिक अधिकार दिलाएंगे RTE एक्शन कमेटी के चेयरमैन एमडी SHAHID SHARIF। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें eight seven nine six one two one two one three.
आप सभी पालकों का हमारे RTE एक्शन कमेटी का ऑथराइज न्यूज़ चैनल में स्वागत है। देखिए कि विभिन्न प्रकार की समस्या का सामने से जूझ रहे हैं पालकगण। अभी मेरे को सबसे ज़्यादा शिकायतें ये आ रही हैं कि पेरेंटों को बहुत स्कूल वाले तकलीफ़ दे रहे हैं कि आप कॉपी किताब खरीदिए, ड्रेस खरीदिए, हमारे यहाँ इसे आपको लेना पड़ेगा। ये सारी बातों के लिए मैंने आप सभी को आग्रह किया था कि आप मुझे एप्लीकेशन भेजिए और एप्लीकेशन आपने शिक्षण अधिकारी कार्यालय का मुझे दिया और वहाँ से स्वीकार करा के भी लाया। लेकिन जब विभाग में मेरी बात हुई तो उन्होंने बोला कि ये मेरे तरफ नहीं आता है। लेकिन नियम में कैसा है कि सबसे पहले हमको अर्जी शिक्षण अधिकारी से ही करना है और क्योंकि वो हमारे एक्ट में प्रोविज़न है और उसका ज़िले का प्रमुख जो है शिक्षण अधिकारी प्राथमिक ही रहेंगे। इसी आधार पे हमने एक दस्तावेज उनको दिए, क्योंकि आगे हमको कमीशन में जब हम फाइल करेंगे तो ये हमको पूछा जाता है कि आपने स्थानीय अधिकारी से संपर्क किया था क्या। उसी आधार पे फिर मैंने कमिश्नर महानगर पालिका के लिए एक अर्जी का आपको मैंने सभी को व्हाट्सएप में बना के दिया था और उसी के आधार पे मैं जो अभी फाइल करने जा रहा हूँ, तो आपको मैं बार-बार कह रहा हूँ कि आप मुझे व्हाट्सएप में वो जानकारी मत भेजिए, आप या तो मेरे कार्यालय में लाके जमा करा दीजिए, जो मैंने एड्रेस आपको दिया हुआ है नागपुर का, तो वहाँ आप लाके जमा करा दीजिए, या तो आप मुझे मेल कर दीजिए। आप बार-बार मुझे ये पूछते हैं कि कहाँ देना है, क्या करना है, यही सवाल रहते हैं। अभी एक जवाब तो आपने मैं, मैंने आपको इसका दे दिया। दूसरा सवाल यहाँ पे हो रहा है कि उठते बैठते लगता सपने में भी इनको RTE दिख रहा है, यानी second lottery कब होगी। आप लोग समझते नहीं हैं। आज मेरी गवर्नमेंट से बात हुई है, डिप्टी डायरेक्टर टेमकर जो हैं वो इसको देख रहे हैं पूरे, अ, कार्यक्रम को। तो आपको याद होगा मैंने दिल्ली से एक कंप्लेंट फाइल कराई थी, आयोग ने इनको लेटर दिया है कि आप सारे मामले की दुरुस्ती करके प्रक्रिया को सही तरीके से करिए। तो इसी आधार पे जिन जिन के नंबर किलोमीटर के वजह से, अ, ज़्यादा दूरी के इसमें आ गए, शामिल हो गए हैं, वो एक प्रॉब्लम है। दूसरा है कि वापस से उनको जो है 2 से 3 किलोमीटर वालों को शामिल करना है और जो हमारे पास में 1500 एडमिशन बचे थे उन एडमिशन को भी इसके साथ लेना है। तो ये प्रक्रिया में दुरुस्ती हो रही है। ये जानकारी अभी मुझे आज शिक्षण विभाग के एनआईसी द्वारा प्राप्त हुई है। तो ये मैंने आपको एक चीज़ ये क्लियर कर दिया हूँ। अभी यहाँ पे दूसरी बात एक और मैं आपको बता रहा हूँ कि आप लोग ये पूछते हैं कि ये कार्ड का क्या होगा। अब कार्ड देखिए, कार्ड तो पहले नागपुर में चलेगा, बाकी राज्यों में अभी हमारी बात चल रही है, तो जैसी डील होती है वो हम हम उसको जानकारी दे देंगे। अभी कुछ हमारी डॉक्टर्स से भी बात चल रही है, कुछ हमने डॉक्टर, क्योंकि बच्चों को बीमारियां बहुत होती हैं और इसके लिए हमारे पास पैसा नहीं होता प्रॉपरली इलाज कराने के लिए, तो बहुत नॉमिनल चार्ज में आपको डॉक्टर, बड़े सर्जन बच्चों को देखेंगे। उसके लिए भी मैंने एक ये अप्लाई किया हुआ है, वो मुश्किल से बहुत जल्द उसको आपको उसकी जानकारी मिल जाएगी कि वो कार्ड अपना वहाँ भी अप्लीकेबल हो जाएगा। तो ये आप देख रहे हैं कि जिस तरीके से हमारा संस्थान काम कर रहा है आपके लिए, तो आप थोड़ा विचलित ना हो। और मैंने कार्ड के लिए भी मुझे अभी वहाँ से मैसेज आता है आपके व्हाट्सएप में, तो मैं बार बार बोलता हूँ कि आप लोग सही नाम भेजिए और नाम ही लिख के भेजिए। आप लोग इतना सारा सिस्टम में लिख देते हैं, उससे हमें बहुत दिक्कत होती है। हमारा सब ऑटो अपडेटेड सिस्टम है, हमको कोई ज़रूरत नहीं किसी से मिलने की और किसी से कुछ करने की। सीधा आप नाम लिखिए, डायरेक्ट आपको पाँच मिनट के अंदर कार्ड आपके व्हाट्सएप के हाथ में होगा। तो इतना टेक्निकली लेवल में जब हम लोग काम कर रहे हैं तो ये काम है आपका भी कि आप हमको सहयोग करें, बार बार ये चीज़ें ना पूछे। फिर कई बार मेरे को ये भी मैसेज आ रहा है कि एक बार कार्ड ले लिया तो फिर को दूसरे नाम से वो कार्ड मांगते हैं। तो मैंने आपको क्या कहा है कि आपको कार्ड यदि होना है तो आप सब्सक्राइब तो करिए, आप मदर एक सब्सक्राइब करे, एक फादर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि वो सिस्टम जनरेटेड कार्ड है। जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो ये आपको कार्ड नहीं मिल पाएगा। तो आपको ये देखना है कि किस तरीके से हमको कार्ड लेना है। तो मैंने आपको तो बार बार बोला है, आप एक नहीं, दो नहीं, तीन चार कार्ड ले लीजिए, लेकिन उसमें आप अपना सब्सक्राइब करिए। पहले एक मदर कर ले, फादर कर ले, फिर कोई रिश्तेदार कर ले, हम तो देने के लिए तैयार ही हैं आपको, तो उसमें कोई मैटर ही नहीं है। देखिए, आप लोग के लिए एक बहुत अच्छी खुशी की बात है कि Dr Prachee matee करके हैं, डर्मोलॉजिस्ट हैं, ये रामदास पेठ में, ये स्किन की बहुत बड़ी एक सर्जन है जिन्होंने 20 साल से इस क्षेत्र में काम किया है। और हम देखते हैं कि बच्चों में बहुत सारी शिकायतें स्किन की होती हैं और पेरेंट्स जो हैं पैसे की वजह से उनको दिखा नहीं पाते। तो एक हमारी इनके साथ भी एक डील हुई है कि उन्होंने बोला है कि हम जो बच्चे रहेंगे उसको डिस्काउंट कर देंगे और 50% तक इनकी जो फ़ीस है उसमें बच्चों को डिस्काउंट मिलेगा। तो ये आज से ये भी कार्ड अप्लीकेबल हो गया है। मैडम से हमारी बात हो चुकी है, तो मैडम ने कहा है कि बिल्कुल हम बच्चों की सेवा करेंगे, तो इसका भी आप जो है लाभ ले सकते हैं।
प्राच, प्राच इनका नाम जो है डॉक्टर प्रा, Prachee matee है, डर्मोलॉजिस्ट हैं। ये रामदास पेठ में ये लोकमत बिल्डिंग में पाँचवें नंबर के फ्लोर में ये बैठती हैं और इनका समय है ग्यारह बजे से पाँच बजे तक रहती हैं। आप इनका पता करके ये भी आप लाभ उठा सकते हैं और आपके बच्चों को जो स्किन की प्रॉब्लम है वो आप इनसे दिखा सकते हैं। और दूसरी बात ये कि अभी महानगर पालिका में जो हमको हेयरिंग लगानी है तो उसके लिए जितने भी पेरेंट अभी बचे हुए हैं, अभी काफ़ी पेरेंटों ने मुझे वो, वो फॉर्म नहीं भेजा है भर के, मैंने तो आपको पूरा राइटअप भेजा था। आप लोग राइटअप भी देख के कॉपी करके नहीं भेज सकते। कई पूछते हैं कि सिग्नेचर में क्या लिखना है, बड़ा समझ हंसने वाली बात है कि सिग्नेचर में क्या लिखना है, ये कोई पूछने वाली बात है क्या? ये ऐसी सवाल करते हो आप लोग, तो कम से कम आप ये भी तो समझदार पेरेंट बनिए। और हम लोग पेरेंट आपको पेरेंटल ट्रेनिंग भी देंगे बहुत शीघ्र, तो आप हमसे ऐसी बातें करें जो जिसमें आपको प्रॉब्लम नहीं हो कुछ। आप इस टाइप की बातें करके आप हमारा समय पूरा ख़राब होता है, इसमें बार बार हमको अपडेट्स लेने पड़ते हैं। तो आप लोग जो है जल्द से जल्द मेरे को शिकायत जो आपकी भर के आप दे दीजिए, ताकि हम इसको आगे प्रक्रिया में समय लगता है, क्योंकि हमारी बात मिनिस्टर लेवल पे भी हुई है और हम इसकी जानकारी आपको जल्द से जल्द उपलब्ध कराएंगे। अच्छा, एक बहुत इम्पोर्टेंट बात आपसे मैं शेयर कर रहा हूँ कि जो आप लोग कहते थे कि पहली से चौथी तक के जो बच्चे हैं, जिन्होंने अभी अपना ये कर लिया है, मतलब पास कर लिया है, तो वो हमको शिकायत दो तीन स्कूलों की बहुत मिल रही है, जैसे मॉडर्न स्कूल हो गया, संदीपनी हो गया, कि जहाँ पे चौथी तक बच्चे पढ़ चुके हैं लेकिन आगे का उनका मुस्तकबिल क्या होगा। तो इस संदर्भ में हमने मिनिस्ट्री के साथ में बैठक भी ली थी। बैठक में ये निर्णय भी हुआ कि भाई ये पॉलिसी मैटर है, अब इसमें सरकार को निर्णय लेना है। तो इस विषय में भी हमारी आज ही सन, मिस्टर संतोष गायकवाड़ जो हैं, उप संचा अपना अपर सचिव हैं हमारे शिक्षण मंत्रालय में, तो उनके साथ में हमारा डिस्कशन हुआ और हमने उनको ये बोला एक भाई कि यहाँ नियम में जब छः से चौदह साल के बच्चे को देने की बात हुई है तो यहाँ पे हमारी सरकार क्यों हस्तक्षेप नहीं कर पा रही है और यहाँ पे शिक्षा के अधिकार से बच्चा वंचित रहता है चौथी तक स्कूल होने के कारण। अब कई स्कूलों ने अपना नागपुर से शिफ्ट होके बाहर चले गए हैं और यहाँ के बच्चे वहाँ भेज रहे हैं और ऐसी हालत में हमको ये सामना करना पड़ रहा है कि भाई ये एक ही नियम दो कैसे, RTE के बच्चों के लिए नियम अलग और उनके लिए नियम अलग। तो कुछ पेरेंट्स जो है कोर्ट में भी गए थे और कोर्ट में उन चालीस बच्चों को न्याय मिला है और शिक्षण विभाग ने ही उनको अलग अलग तीन किलोमीटर की स्कूल में दाखिला दिलाया था। लेकिन अभी की परिस्थिति के अलग है। और अभी इसमें जब मैंने आज बात किया हूँ तो अभी मैंने आयोग में भी बात की है, N C P C R commission में मैंने बात की है। तो जितने भी ये जो मुझे सुन रहे हैं, ये जो पेरेंट संदीपनी वाले, मॉडर्न वाले, जिन्होंने मेरे पास एप्लीकेशन लाए, तो वो इस चीज़ को ध्यान में रखे। और अभी भी जिन्होंने एडमिशन ली है वो भी इस चीज़ को ध्यान में रखे कि जहाँ तक चौथी तक के स्कूलें हैं, कई स्कूल तो नियम में ऐसी होती कि पहले जब स्कूल चालू करना होता है तो आपको पहली से चौथी तक के स्कूल स्टार्ट होती है तो वहाँ पे आपको पहले परमिशन दी जाती है। कई बार स्कूल वाले क्या करते हैं, बचने के लिए बाहर चले जाते हैं, लेकिन हम लोग उनको शिकंजे में बिल्कुल बांध के रखेंगे। और पहले ही से अभी हम लोग पूरी तैयारी कर रहे हैं कि यूडाइस जहाँ कहीं भी जाएगा वो आप लोग एप्लीकेशन में बताऊंगा। आप लोग एप्लीकेशन ही तो नहीं देते ना अभी, जैसे देखिए लड़ाई लड़नी पड़ेगी, तो बहुत बड़ी लड़ाई है, तो आप एप्लीकेशन देंगे तो मैं आगे कुछ कर पाऊँगा। चलिए ठीक है, मेरे चैनल को आप देखिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, लोगों को बोलिए और हमारे इस कार्ड का आप लाभ उठाइए। और ये बहुत बेनिफिशरी है, अभी हमारे बहुत सारी इसके साथ डीलिंग हो रही है। तो बस आपको याद रखना है कि आपको सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और मेरे सारे वीडियोस को देखना है, क्योंकि हमारे साथ में ये जो डॉक्टर अभी जो दूसरे जुड़ने वाले हैं, जो आपको डिस्काउंट देने वाले, वो भी हमारे वीडियोस में हैं, तो आप देखिए। चलिए, thank you so much.